सभी को जोहार, फिर से आप सभी को द सक्सेस ट्यूटोरियल क्लासेस Ghatshila के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। ठीक है, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे वो जो सीरीज चल रहा है हमारा RRB Railway के जो प्रीवियस ईयर पेपर का सीरीज चल रहा है, इसका ये दसवां नंबर वीडियो है और परसेंटेज चैप्टर का ये तीसरा वीडियो है। हमने दो वीडियोस पहले से अपलोड कर चुके हैं, आपने उम्मीद करता हूँ आपने देख लिया होगा सारे क्वेश्चंस को, क्योंकि इसी टाइप के सवाल railway में पूछे जाते हैं। तो हम लोग आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। हमने दो वीडियो में, यानी कि इससे पहले दो वीडियो चल रहा था, परसेंटेज का दो वीडियो अपलोड हुआ था, उसमें हमने टोटल तीस वीडियोस हमने तीस क्वेश्चन हमने देखा। आज हम शुरू करेंगे इकतीस नंबर क्वेश्चन से और फिर पैंतालीस पैंतालीस नंबर क्वेश्चन तक हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। धीरे धीरे लेवल बढ़ेंगे, क्वेश्चंस के लेवल धीरे धीरे बढ़ते हैं। शुरुआत में आसान होती है, ताकि क्या होता है छोटे छोटे जो बच्चे होंगे, यानी कि थोड़ा सा कंसेप्ट में कमी होगी जिनके पास, वो भी थोड़ा थोड़ा करके समझने लगते हैं। तो चलिए समय बिना गवाएं, क्योंकि यहाँ पे नॉन स्टॉप चलने वाला है। नॉन स्टॉप मतलब यहाँ पे कोई इधर उधर की बातें नहीं होगी, डायरेक्ट मुद्दे पे बातें होगी, ठीक है ना। और इस वीडियो को आप देख सकते हो। सबसे बेहतर क्या होता है, वीडियो को आराम से देखिए, पीडीएफ आपके पास ऑलरेडी मिल रहा है सॉल्यूशन के साथ, तो टेंशन वाली बात नहीं है। नोट्स बनाइए और इसको प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि आने वाले railway एग्जाम में इससे बेहतर और फिर फायदा कोई देगा नहीं, ठीक है ना। तो यही वीडियो आपके काम के होंगे, लेकिन जब एग्जाम सामने आएगा तो आप वीडियो देख नहीं पाओगे, इसलिए क्वेश्चंस को सॉल्यूशन के साथ आप अपने नोटबुक में कॉपी करते रहना। जहाँ तिना गे पठुआ मेना पेया सानाम को गे नोआ दो नेल पे, चेदा से railway रे चाकरी रना जुदी मने रे इच्छा मेना, एनाखान नोंकान वीडियो दो आलो पे हिड़िᱧᱟ। नोआ वीडियो दो नेल अकाय ताहन पे, कमेंट रे नोआ रना सॉल्यूशन को हों लई अकाय ताहन पे, फीडबैक हों लई पे। अच्छा, लाइक बटन जहाँ तिना गे पठुआ को मेना कोआ, जहाँ तिना गे ñeñeliya को मेना पेया, लाइक बटन रे चेदा बापे एमेआ मसे खैनी पे जमेआ पालेन बुझाग कना, हसे। तो चलिए उम्मीद आन जहाँ तिना के पठुआ पे नेल ए, जितने भी लोग देख रहे हैं लाइक बटन में प्रेस कर दीजिए। थोड़ा बहुत आपको जो है, है ना, अपने फ्रेंड्स के पास भी इसको फेंकिए, क्योंकि फ्री में है तो फ्री में बांटने में कोई दिक्कत नहीं होती। जहाँ पे फ्री में नहीं बांट सकते, जहाँ पे खर्चा लगता वहां पे सोचते है ना। तो थोड़ा सा कीजिए ऐसा, ताकि इस वीडियो का फायदा सभी को हो, आप सभी को इसका फायदा मिले। चलिए तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, यानी कि इकतीस नंबर क्वेश्चन से शुरू हम करने वाले हैं। इकतीस नंबर क्वेश्चन में कैसा सवाल दिया हुआ है देखें जरा। बोला चालीस बच्चों के एक सर्वेक्षण, हाँ, सर्वेक्षण के ऐसे पता चला कि पच्चीस परसेंट बच्चों को फुटबॉल खेलना पसंद था।
तो कितने बच्चों को फुटबॉल खेलना पसंद नहीं था, ऐसे सवाल भी सोचो पूछा गया है, तो कोकलो ही होंगे जो इस सवाल को नहीं बना पाएंगे। देखिए टोटल 40 बच्चों का जांच पड़ताल हुआ था, उसमें 25% बच्चे क्या हुआ था, फुटबॉल को पसंद किया था। 25% का मतलब आप चाहे तो 1/4 लिख सकते हो, यानी कि टोटल 4 लोग थे तो उसमें से एक, एक बच्चा को पसंद आया था फुटबॉल, तो 3 बच्चा को पसंद नहीं आया था। या फिर ऐसे भी कर सकते हो कि टोटल 100% होता है, उस 100% में 25% को पसंद आया था तो 75% को नहीं आया था पसंद। तो 75% का मान हमें एक्चुअल में चाहिए, यानी कि 100% का मान दिया है, टोटल कितने हैं बच्चे, इतना, बस खत्म हो गया। तो ये 4 बार में, ये 3 बार में, तो इसका मतलब 4 का मान 40, तो 3 का मान 30, और आपके पास आंसर हो गया 30। ठीक है, यहाँ पे भी कर सकते थे इसमें भी कि 1/4 मतलब टोटल 4 बच्चे हैं, तो 4 में से एक बच्चा पसंद किया तो 3 बच्चा पसंद नहीं किया, तो 4 में से 3 बच्चा नहीं किया तो 4 का मान 40, तो 3 का मान कितना, यही था। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा, 15 क्वेश्चन आज हम लोग देखने वाले हैं फिर से। चलिए, एक कक्षा, ए, सॉरी, एक संख्या में 37% की कमी कर देने से यह इतना हो जाएगी, तो कितना प्रतिशत बढ़ाना चाहिए ताकि 800 हो जाए, यह 800 हो जाए, ऐसे बोल दिया। देखो कितना सुंदर सवाल बोला, कितना प्रतिशत बढ़ाना चाहिए बोल रहा है। मान लीजिए कोई संख्या है 100, 100 मैंने अपने मन से मान लिया, शुरुआत में सौ, सौ होता, कमी किया जाएगा बोल रहा है 37%। ए बाबू 37% कमी होने का मतलब क्या हो जाएगा, कमी होने के बाद कितना बच जाएगा? तो बोले सर इसमें से इसको घटाएंगे तो यहाँ 3 आएगा और यहाँ पे 6 आएगा, यानी कि 63 जो है रह जाएगा। इसी 63 का मान एक्चुअल में दिया है 315। तो सवाल में बोला इसे कितना प्रतिशत बढ़ाया जाना चाहिए ताकि यह 800 हो जाए। अब कितना बढ़ाया जाना चाहिए ताकि 800 हो जाए, तो हमें पता ही नहीं है, 800 तो रियल नाम तो है, सबसे बड़ा हेडेक ये है, है ना। तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, टेंशन वाली बात नहीं है, सीधा सीधा आप लिख सकते हो। अच्छा प्रतिशत के रूप में रहने दीजिए ना, ऐसा ये भी प्रतिशत में ही है, इसका इतना परसेंट घटेगा तो इतना ही रहेगा। तो कितना परसेंट क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे ताकि 800 हो जाए। 800 पहले इतना हो गया था, इतना मतलब 315 हो गया था, 315। तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो इसी चीज को ऐसे करके, देखो कैसे डायरेक्ट लिखता हूं सुनिए। अगर 37% कमी होती है तो इतना रह जाएगा, है ना, तो इसका मतलब 315 बराबर डायरेक्ट लिख सकते हो 63%।
और बोल रहा है 800 होने से कितना परसेंट वृद्धि होगा, तो 800 बराबर ठप्पा लगा दीजिए। 100 से बढ़ेगा तो लाभ होगा, सॉरी वृद्धि होगा तो फिर वृद्धि बोलेंगे, और कमी होगा तो कमी बोलेंगे। 100 से बढ़ेगा तो वृद्धि बोलेंगे। तो काट दीजिए, यहाँ कितना से काट सकते हैं? हाँ जी पांच से, तो देखिए पांच से इसको काटता हूं, एक तिरसठ है तिरसठ, यहाँ पांच से हमने काटा, देखो पांच दिया पंद्रह और पांच छह इकतीस, काट दिया। और इससे इसको काट डालेंगे तो 160 होएगा, 160 बच रहा है, 160 मतलब 100 से कितना बढ़ा, 60 परसेंट, और यही आपके पास आंसर है। इतना ही करना था, ये सब तो दिखावा था और कुछ नहीं। 315 होने से तिरसठ परसेंट हो रहा है तो 800 होने से 160 परसेंट होगा। 160 परसेंट एक से कितना ज्यादा है, 60, इसलिए 60 परसेंट हमारा आंसर है। सबसे सस्ता तरीका यही है, ये तो सिर्फ मैंने दिखाया और कुछ नहीं किया। आगे चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला कि जब किसी संख्या से 106 घटाया जाता है तो वो संख्या इतना परसेंट रह जाता है, तो उस संख्या का इतना परसेंट क्या होगा? सीधा सीधा है भाई, कोई हंड्रेड परसेंट होती है लेकिन वो रह जाएगा फोर्टी सेवन परसेंट, इसका मतलब कितना घटाया गया? तो आप बोलेंगे सर यहाँ तीन हो रहा है और यहाँ पांच हो रहा है, तिरपन परसेंट कम हुआ है। इसी तिरपन का मान आपको दिया है एक सौ छह और बोला ग्यारह दशमलव तीन परसेंट का मान बताइए, और कुछ नहीं करना है। तो ये दो बार में कटा और ये आपका तेईस बटा दो है, तो दो कट जाएगा तो तेईस हमारे पास आंसर के रूप में आएगा। देख लेना और कुछ नहीं करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं चलता हूं। इसमें देखो जरा क्या सवाल दिया है। अच्छा, जो बच्चे मान लीजिए एक बार में नहीं कर पा रहा तो आराम से देख सकते हो। जो बच्चा बहुत फास्ट है, जो समझ पा रहा है, तो वो जो है ना इस वीडियो को स्पीड में देखो, है ना। स्पीड में मतलब आप कम से कम 1.5 में देखो इसको। स्पीड 1.5 होने से क्या होगा, आपको फायदा होगा। मान लीजिए बहुत ज्यादा तेज वाले हैं तो उसको टू में कर दे, देना होता है, इंटू टू में, है ना, इंटू टू में देखना होगा। और जो बच्चा बहुत आराम का है तो वो तो नॉर्मल में ही देखेगा, लेकिन नॉर्मल में भी प्रॉब्लम है, इसलिए पॉइंट फाइव माइनस में देख सकते हो आप आराम से। मैं नहीं तो बार बार देखो, क्यों नहीं समझ में आएगा। आगे चलो। एक व्यक्ति को वर्ष 2007 में अपने वार्षिक वेतन के रूप में इतना रुपया प्राप्त हुआ जो 2006 के उसके वार्षिक वेतन से 10 परसेंट अधिक था। तो वर्ष 2006 में उसका वार्षिक वेतन कितना था? बाबू शुरुआत में मान लीजिए 100 परसेंट था, अब कितना परसेंट बढ़ाया था? 10 परसेंट बढ़ाया गया था, इसका मतलब अब हुआ है 110 परसेंट। अब हुआ है 110 परसेंट, मतलब 110 का मान आपको दे दिया है eight eight zero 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 and zero. तो शुरुआत में कितना था यही पूछ रहा है, कुछ नहीं। और।
तो एक जीरो एक जीरो उड़ाया, यहाँ पे होगा आठ से जीरा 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 एंड जीरा हो गया। तो इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ जीरा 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 एंड जीरा आठ लाख हो जाएगा। कितना लाख? आठ लाख, जो कि बी नंबर ऑप्शन में है। चलिए आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में किस तरह की बातें बोल के रखा है एक बार उनको भी देख लीजिए। एक बैंक अरविंद को इतना रुपया का ऋण देने के लिए तैयार हो गया, हो जाता है जो उसके व्यवसाय को शुरू करने के लिए सत्रह परसेंट कम है। ओहो, मतलब मतलब क्या कहना चाहता है? मतलब ये कहना चाहता है कि कोई अरविंद नाम का पार्टी है और वो कोई व्यवसाय को शुरू करना चाहता है, स्टार्ट करना चाहता है, और व्यवसाय में मान लीजिए सौ परसेंट इन्वेस्टमेंट है। अगर व्यवसाय में सौ परसेंट इन्वेस्टमेंट है तो अगर कोई बैंक से लोन दे रहा है तो वो, वो जो लोन है वो सत्रह परसेंट कम है। इसका मतलब तिरासी परसेंट के बराबर है वो। ये जो लोन है वो तिरासी परसेंट के कवर अप करता है उनका इन्वेस्टमेंट का। तो बोला सवाल में कि तो उसे और कितने ऋण की आवश्यकता पड़ेगी? वही सत्रह परसेंट जरूरत और पड़ेगा क्योंकि उतना कम है। तो डायरेक्ट लिखेंगे तिरासी परसेंट और इसी का आपको दिया है two three eight seven five six nine seven और हमें बोला है कितना और जरूरत पड़ेगा। बाबू हंड्रेड परसेंट लाने के लिए सत्रह परसेंट और ऐड होना चाहिए, तो इसी सत्रह परसेंट और रिक्वायरमेंट होगा। बस इतना ही करना है, इतना ही करना है। एक बात बताएं, हाँ, इसको सॉल्व करना अपने आप में बहुत खतरनाक चैलेंज है। आप सभी के पास छोड़ रहा हूं। देखो एक तरीका होता है इसको भाग करने का, जैसे ये तीन है और यहाँ सात है, तो तीन का कौन सा पहाड़ा में सात आता है? तो बोलेंगे नौ, नौ तो ये सत्ताईस, इसका मतलब जरूर यहाँ पे नौ से कटने वाला है। और ये सात से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो सात नौवा आएंगे कि नहीं? हाँ, तो देखो इनके साथ इनको गुना करेंगे तो क्या हो सकता है आप बता सकते हो? हाँ जी, तो नौ साते तिरसठ में तीन आ जाना है, तो तीन तो आएगा ही लास्ट में, इसके पास गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। क्या के साथ? गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। लेकिन यहाँ पे तीन तीन जगह पे है ना, सबसे बड़ा हेडेक यही है, तीन तीन के जगह पे है, है ना, यही प्रॉब्लम है हमारे पास। इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता, लेकिन इन तीनों में से हो सकता है। तो आपको मैं कमेंट सेक्शन में छोड़ दे रहा हूं, आंसर आप बताओगे इसका आंसर क्या करोगे जानते हो? इससे इसको भाग करोगे बढ़िया से और मल्टीप्लाई कर दोगे। अच्छा दो ही बार भाग करना है, बार बार नहीं करना है, ठीक है ना। गुना करने के समय दो डिजिट को गुना करने से काम चल जाएगा। क्यों दो डिजिट को गुना, वो भी लफड़ा है, दो डिजिट नहीं तीन डिजिट होना मांगता है, तभी तो आप कंपेयर कर पाओगे।
तो कमेंट सेक्शन में मैं इसका आंसर मांगता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं। देख लो, अच्छा क्वेश्चन ही है, है ना? वो वाला क्वेश्चन ठीक था, था बहुत कोई छोड़ देगा वैसे सवाल, क्योंकि उसको भाग करना बहुत मुश्किल हो जाती है। ये देखो क्या लिखा है, ए वाला संख्या ए वाला संख्या का कितना प्रतिशत है, बस ऐसे बोल दिया। बाबू ये वाला जो संख्या है इसका कितना परसेंट है, तो डायरेक्ट लिखिए ना, 0.12 के हिसाब से 0.002 कितना प्रतिशत है, बस खत्म। तो आप बोलेंगे सर ऊपर में दो लिखेंगे और तीन जीरो है तो नीचे में लिखेंगे, ऊपर में दो जीरो दे देंगे क्योंकि नीचे में पॉइंट है। अच्छा ऊपर में तीन पॉइंट होगी, इसका मतलब आपके पास बारह लिखोगे यहाँ पे तो, और उसके बाद तीन को जीरो यहाँ चिपका दोगे और इंटू में सौ, इसका मतलब यहाँ दो जीरो यहाँ दो जीरो कट जाएगा, यहाँ एक जीरो यहाँ एक जीरो कट जाएगा, यहाँ एक बटा छः आ जाएगा, तो एक बटा छः है और इंटू में दस है, इसका मतलब पाँच बटा क्या होगा तीन, और यही आपके पास दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर बी में। ठीक है, चलो आगे चलता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ। नॉन स्टॉप वीडियो है भाई, नॉन स्टॉप वीडियो, जिसको भी नहीं समझ में आता है एक बार आप जरूर हमको कांटेक्ट करो, है ना, पूछो कि ये कैसे हुआ, मैं आपको बता दूंगा, डोंट वरी, उसके लिए कोई टेंशन नहीं है। एक शहर की जनसंख्या सत्तर हजार थी, इसमें आठ परसेंट की वृद्धि हुई तो अब जनसंख्या क्या होगी? आठ परसेंट की वृद्धि हुई तो इसकी जनसंख्या क्या होगी, है ना? हाँ तो देखो आठ परसेंट की वृद्धि हुई बोला, तो शहर में जनसंख्या सत्तर था और अब क्या होगा बोले तो डायरेक्ट लिखिए ना, सत्तर हजार पे आठ परसेंट वृद्धि कर दीजिए, तो सत्तर हजार पे आठ परसेंट पता कर लेंगे और जोड़ देंगे यार, क्या दो जीरो दो जीरो तो सात अट्ठे छप्पन और दो जीरो यानी कि छप्पन सौ वृद्धि होगा, तो सत्तर हजार में छप्पन सौ जोड़ दीजिए, सत्तर हजार में छप्पन सौ जोड़ देंगे और क्या, तो आ जाएगा seven five six zero zero. कौन सा ऑप्शन है? बी नंबर ऑप्शन है, बी नहीं डी नंबर ऑप्शन। ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है और इसमें क्या बोल दिया है एक बार पढ़ लेते हैं। बोला साठ का पंद्रह परसेंट के पैंतालीस परसेंट के बराबर है। ओहो ऐसे बोला, सीधा सीधा लिखो ना, साठ का पंद्रह परसेंट किसके पैंतालीस के बराबर होगा, सीधा लिखिए, साठ का पंद्रह परसेंट किसके पैंतालीस परसेंट के बराबर होगा, बस खत्म। काट दीजिए तब तो बोलेंगे सर पंद्रह तीन बार में आ तीन बीस बार में।
बस खत्म। तो x का मान 20 आएगा, यानी कि 20 का 45 परसेंट के इक्वल में होएगा। आगे चला जाए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश तलाश में। अच्छा क्वेश्चन आगे आएंगे, डोंट वरी, है ना, आपको टेंशन नहीं लेने का है, सारे क्वेश्चन हम लोग बनाने वाले हैं। चलो, और ये यूट्यूब में आपको मिल ही जाएगा, प्लेलिस्ट में जाइए, सीरियल वाइज आपको मिलेगा। अच्छा, इसके बाद हम लोग जो है ना आगे की तरफ चलेंगे। अच्छा ध्यान दीजिएगा, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आपको मैं एक छोड़ दे रहा हूँ कहानी, मैं आपको कमेंट चाहता हूँ, कमेंट कीजिए। और इसके बाद ये वाला जो सीरीज चलेगा, यानी कि ये चैप्टर चल रहा है परसेंटेज, तो इसके बाद कौन सा परसेंटेज करना चाह, कौन सा चैप्टर करना चाहते हो आप बताना। ये चल रहा है अभी फिलहाल। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक कौन सा होगा वो आपके हिसाब से तय होगा। ओके, नेक्स्ट टॉपिक आप तय करोगे और उस हिसाब से जिसका कमेंट सबसे ज़्यादा होगा या फिर हमें मैसेज कर दिया जाएगा, हमारा पर्सनल नंबर पे मैसेज किया जाएगा कि ये शुरू कीजिए, जिसका सबसे ज़्यादा वोटिंग होगा, यानी कि जिस चैप्टर का सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होगा उसको मैं इसके बाद नेक्स्ट से शुरू करूंगा। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि मैं प्रॉफिट एंड लॉस शुरू करूंगा ना क्या, लेकिन अगर हाँ, अगर सबसे ज़्यादा वोट अगर उसी में आया तो मैं उसी का ही चैप्टर को शुरू करने वाला हूँ। ठीक है ना। हाँ, तो मैं आपसे ही वो उम्मीद करता हूँ, आप हमको बताइएगा, वोट कीजिएगा कौन सा चैप्टर के लिए। हमको या तो 800 नंबर, ये जो ये जो नंबर है मेरा 800 204 23 28, ठीक है ना, इसमें आप या तो हमको पर्सनल मैसेज कर सकते हो या कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, जरूर कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ओके, किसी में भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में चलता हूं और नेक्स्ट क्वेश्चन में इस तरह के क्वेश्चन दिया हुआ है, देख लो क्या लिखा हुआ है। बोला है चौदह का चौदह परसेंट प्लस अट्ठाईस का अट्ठाईस परसेंट प्लस नाइन्टी सिक्स का twenty two percent minus eighty five का फिफ्टीन परसेंट। कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा तो सॉल्व करना है और क्या। ए, ए चौदह का चौदह परसेंट प्लस अट्ठाईस का अट्ठाईस परसेंट प्लस नाइन्टी सिक्स का ninety two percent minus eighty five का पंद्रह परसेंट के मान ही पूछ रहा है। तो जितना आपको काटा काटी करने में सुविधा होगा, गुना करने में सुविधा होगा, वो आपके लिए बेहतर होगा, बहुत आसान होगा। अच्छा है ना, तो ये क्या हो सकता है आंसर आपको पता कर लेना है। तो बाबू एक ही चारा है, जिसको गुना उना नहीं आता उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, आप गुना कर सकते हो। देखो ये चौदह चौदह वन नाइन्टी सिक्स होगा, यानी कि पॉइंट आ गया। इधर अट्ठाईस अट्ठाईस का मतलब क्या होता है, सात सौ चौरासी, यानी कि दो घर के पहले पॉइंट होगा सेवन पॉइंट एट फोर।
आगे ये जो बाबू यहाँ पे 92 है और 96 है, इसका मतलब 92 और 96 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे मल्टीप्लाई करते हैं आपको बताया था, यहाँ चार कम है और वहाँ आठ कम है, चार अट्ठे बत्तीस हो गया ऊपर में। अच्छा कम है तो इधर में वो जोड़ दीजिए और इसमें वो जोड़ दीजिए, मतलब घटा दीजिए। तो यहाँ कम था आठ और वहाँ कम था चार, तो चार उसमें से कटाएंगे तो 88 आ जाना है और पॉइंट दो घर के पहले, यानी कि हो जाएगा 88.32 और माइनस पंद्रह पाँचे पचहत्तर हासिल रहा सात, और ये पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस और सात एक सौ सत्ताईस, यानी कि हमारे पास पॉइंट आएगा इतना। इतना तो आपको आता ही है, आपको देख लेना है, इसको जोड़ घटाव करके तय कर लेना है कि कौन सा आंसर आपके पास आने वाला है। यूनिट डिजिट काम नहीं आएगा, दो डिजिट तक काम नहीं आने वाला, इसका मतलब तय करना होगा आप ही को आगे की तरफ, है ना। हाँ तो देखना, जोड़ घटाव गुना भागा कर लेना और इसका कमेंट सेक्शन में आंसर तो बता देना। छोड़ते हुए जा रहा हूँ, आपको भी थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा जोड़ घटाव में। आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में जाता हूँ और इस सवाल को देखता हूँ। सिंपल जोड़ घटाव चीज तो टेंशन नहीं है। चौबीस सौ रुपया के बारह परसेंट में क्या जोड़ेंगे ताकि योगफल इतना के अठारह परसेंट के बराबर होगा। बस बोल रहा है ये जो चौबीस सौ है उसका जो बारह परसेंट पड़ेगा उसमें ऐसा क्या जोड़ेंगे ताकि चौवन सौ का अठारह परसेंट के बराबर होएंगे। बस एक काम करिए, आप आप इसको काट डालिए, मर्डर कर दीजिए इसमें, हो गया। आपको ना x का मान चाहिए तो ये चौवन है और इंटू अट्ठारह है, माइनस में चौबीस होगा इंटू बारह होगा, हो गया। आप काम कर दीजिए ऐसा, क्या यहाँ ऐसा लग रहा है जैसे छत्तीस कॉमन आ सकता है, तो मैं यहाँ छत्तीस कॉमन आ रहा ले, लेके रख रहा हूँ। तो यहाँ से यहाँ से अठारह है तो यहाँ से दो आएगा तो सत्ताईस बचेगा, और यहाँ पे छत्तीस है यानी कि आठ बचेगा, आठ, बस खत्म हुआ। यानी कि छत्तीस गुना उन्नीस, छत्तीस गुना क्या उन्नीस, तो नौ छक चौवन में चार आएगा लास्ट में, और वही आपके पास ऑप्शन में दिख रहा है, है ना, ऑप्शन में यही दिख रहा है। कौन सा? Six eight four, six eight four. आगे चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलता हूं और इस क्वेश्चन को एक बार बनाइए, खुद से बनाइए पहले, उसके बाद मैं बताता हूं। खुद से बनाइए पहले, उसके बाद मैं बताता हूं। बनाओ बाबू फटाक से, बढ़िया से बनाओ, बढ़िया से। तो पानी पी लेता हूं।
देखिए क्या होगा, देखिए एक बार। एक संख्या का 25 परसेंट दूसरी संख्या के 30 परसेंट से सत्तर अधिक सात अधिक है, तो संख्याओं के बीच का डिफरेंस इतना है। अच्छा, एक संख्या दूसरी संख्या बोला है तो संख्याओं का अंतर भी दे दिया है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखो दोस्त, एक संख्या x मान लीजिए और दूसरी संख्या y मान लीजिए। अच्छा, और उनका बीच का डिफरेंस भी आपको गिवन है, वेरी गुड। अच्छा, ऑप्शन देखता हूं ना, यहाँ डिफरेंस उनतीस है, यहाँ भी डिफरेंस उनतीस, यहाँ भी डिफरेंस उनतीस, यहाँ पे भी डिफरेंस उनतीस। इसका मतलब उसमें तय नहीं कर रहा, तो ऑप्शन से भी कर सकते हो, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। एक काम करिए, तब बोला इसका इतना परसेंट पच्चीस परसेंट, उसका तीस परसेंट का डिफरेंस आपको सात गिवन है, तो ऑप्शन से डील कर सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट लिखो एक संख्या एक्स है दूसरी संख्या वाई है, समझ लीजिए। इसका कितना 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 परसेंट, पच्चीस परसेंट, और इसका कितना प्रतिशत आप बोलोगे सर तीस परसेंट, तो यहाँ इतना और यहाँ इतना, उनका डिफरेंस है सात, यानी कि यहाँ x बटा चार हो गया और यहाँ तीन वाई बटा दस हो गया और बराबर में सात हो गया, यानी कि x माइनस थ्री वाई का मान आपके गिवन है। एल एलसीएम ले लेंगे बाबा, एलसीएम ले लेंगे तो हमारे पास आ जाना है बीस, इनसे पाँच होएगा और इसमें छः होएगा। अच्छा, एक प्रॉब्लम इस बात का है, यहाँ पे दो छः और ये हो जाएगा सात, यानी कि five x minus six y बराबर में आपके पास आ रहा है एक सौ चालीस, और इसका डिफरेंस भी दिया है, डिफरेंस अंतर भी दिया है, x माइनस वाई का मान भी दिया है उनतीस, यानी कि इन दोनों से आपको x का मान या y का मान ढूंढना है, जो कि लेंदी पड़ेगा, इसलिए मैं ऑप्शन से करने से अच्छा समझता हूँ, ऑप्शन से करता हूँ। देखिए ऑप्शन से क्या करूंगा, पहला ऑप्शन देखता हूँ, एक संख्या का पच्चीस होना चाहिए, पच्चीस परसेंट बोला एक संख्या का, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट काट डाला मैंने तो चार आ गया यहाँ, यानी कि सत्रह बटा क्या आया दो। और एक संख्या पाँच है और पाँच का तीस परसेंट बोला, तीस परसेंट का मतलब एक जीरो एक जीरो और दो, यानी कि तीन बटा क्या आ गया दो। इन दोनों का डिफरेंस आपको गिवन है सात। एक तरीका ये हो गया। दूसरा थर्टी नाइन का भी पच्चीस परसेंट निकालेंगे, दूसरा ऑप्शन का चेक कर रहा हूँ, एक बटा चार हो गया, एक बटा चार मतलब थर्टी नाइन बटा में चार आया। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन का भी, दूसरा नंबर का भी मैं निकाल रहा हूँ तीस परसेंट, तीस परसेंट का मतलब तो आप बोलेंगे तीन आएगा। इन दोनों का डिफरेंस देखना होगा। सैंतीस का भी इसी तरह से देखेंगे तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो जाएगी। प्रॉब्लम इस बात का होगा कि कटने वाला नंबर नहीं दिख रहा है, तो यहाँ लास्ट वाला मैं थोड़ा सा देख रहा हूँ। चालीस का पच्चीस परसेंट क्या होगा, तो दस होगा, और ग्यारह का तीस परसेंट क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर ये खत्म, तो ये तो ग्यारह बटा दस हुआ। यानी कि किसी जगह पे भी आप ऐसे ऑप्शन से करने में दिक्कत आ रही है, यानी कि संख्याएं ज्ञात कीजिए ऐसे बोला सवाल में, कौन सा मानूंगा तब, ऐसा है इसका मतलब। <clears throat> किसी एक संख्या का इतना परसेंट दूसरी संख्या का इतना परसेंट से इतना अधिक है। ये वाला लाइन को थोड़ा समझना होगा, इतना से अधिक है इधर वाला, कहाँ अधिक है भाई, कैसे देखेंगे हम, इसको देखने पर कितना दिख रहा है, इसमें तो ज़्यादा अधिक दिख रहा है, बटा में आ रहा है ना, सात तो अधिक नहीं दिख रहा है हमें। आ, इसमें अधिक होगा, इसमें अधिक होगा, कहाँ अधिक है, नहीं। चलो मैं इसको पहले सॉल्व कर लेता हूँ, ऑप्शन छोड़ो, इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए जरा, किसी अच्छा एक संख्या का पच्चीस परसेंट दूसरी संख्या के तीस परसेंट से अधिक है बोला, तो ऐसा काम कर लेते हैं। दो समीकरण हमारे पास आया, एक काम करते हैं, हमको दोनों संख्या में से एक संख्या पहले ढूंढना होगा। तो एक काम करिए, दोनों तरफ मैं ऐसा करता हूं, मैं पांच गुना कर देता हूं दोनों तरफ। तो पांच गुना करूंगा तो पांच एक्स एक ठो पहले से है और इनका दिया हुआ एक सौ चालीस, इसमें पांच गुना कर दे रहा हूं। अगर इसमें पांच गुना करेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस में पाँच और पाँच दुगने ग्यारह, पैंतालीस है ना, हाँ पाँच दुगने दस, चौदह हो गया। अच्छा इधर पाँच गुना करेंगे तो फाइव वाई होगा और यहाँ पे फाइव एक्स होगा और माइनस में होगा, बस हो गया। तो एक काम करिए, इसमें माइनस साइन कीजिए, प्लस होगा, यहाँ माइनस होगा, इनको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ जोड़ना होगा, इसका मतलब यहाँ जोड़ वहाँ घटाओ, माइनस वाई आ जाएगा और यहाँ पे माइनस पाँच आ जाएगा, यानी कि वाई का मान पाँच आया। तो कहाँ है, एक ही जगह पे है पहला ऑप्शन। चेक करा देते हैं सही है कि नहीं, दूसरा वाला को भी ढूंढ लेता हूँ। तो बोलेंगे sir five x minus six y बराबर में आपको एक सौ चालीस दिया है, उसमें y का मान छः है, यानी कि फाइव एक्स माइनस छः पाँच तीस और बराबर एक सौ चालीस आया। इसका मतलब फाइव एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ, हाँ कहाँ गलती हो गया, एक सौ दस, ये उधर आ जाएगा तो एक सौ दस होएगा, तो x का मान कितना हो जाएगा, बाईस। क्या आपको त्रुटियां दिखाई दे रहा है?
बोला सवाल में संख्याओं के बीच का डिफरेंस है उनतीस। कहाँ किया, कहाँ पे हमने गलती किया? ठीक तो किया, ठीक तो किया। पांच गुना किया, पांच नौ पैंतालीस, पांच दुगने दस चौदह, पांच वाई है, पांच है, माइनस साइन दिया, प्लस दे दिया, माइनस दे दिया, टिंग टांग टांग, वाई का मान, कुछ त्रुटि तो नहीं है, माइनस वाई माइनस पाँच, वाई का मान पाँच बैठा दिया हमने, वाई का मान पाँच यहाँ रखें, पाँच छः तीस हो गया, माइनस में पाँच छः तीस हो गया, इसका मतलब वो उधर जाएगा, अच्छा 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 ऐड होगा ना, हाँ तो यहाँ ऐड हो जाएगा तो वन सेवेंटी हो जाएगा, तो एक्स का मान कितना आएगा, पाँच तिया अब पाँच चार चौंतीस। तो पहला ऑप्शन था ये वाला ऑप्शन था, ठीक है। अच्छा तभी दिक्कत क्यों हो रहा था, अच्छा डिफरेंस देखें जरा, हाँ तभी क्या दिक्कत हो रहा था एक बार चेक कर लेता हूँ। चौंतीस का पच्चीस परसेंट पता करते हैं तो ये एक बटा चार हुआ, यानी कि सत, सत्रह बटा क्या होगा दो, और यहाँ जो पाँच है उस पाँच का कितना परसेंट चाहिए, तीस परसेंट, इसका मतलब एक जीरो एक जीरो उड़ जाएगा तो तीन बटा दो हो गया। तो अगर मैं इनका डिफरेंस पता करूं, हमें तो बोला है ना सात होना चाहिए डिफरेंस ठो, सात होना चाहिए डिफरेंस ठो, तो सात तो आएबे करेगा, कैसे, तो ये हो जाएगा आठ दशमलव पाँच और यहाँ हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। तभी हमने यही चीज़ ध्यान नहीं दिया, ऑप्शन से हम कर सकते थे पर बटा में था इसलिए हमें टेंशन हो गया। ऑप्शन से चेक कर लेते इस तरह से, एक ठोका इतना निकाला, दूसरा का इतना निकाला, डिफरेंस देखा, साथ मैच किया, आंसर हो गया। ऐसे करते तो बेहतर होगा इस मामले में, ठीक है। उम्मीद करता हूं ऑप्शन से ही बनाओगे। चलो आगे चलता हूं भाई। इसी तरह से हम अटकते हैं एग्जाम हॉल में, बिना प्रैक्टिस किए करेंगे तो ऐसे होता है। इसमें कोई लफड़ा नहीं है, किसी एक संख्या है और उस संख्या का पहले बोला सेवेंटी फाइव परसेंट, थ्री परसेंट यानी कि सेवेंटी थ्री, और अगले बार बोला उनका अंठावन परसेंट, उसी संख्या का अंठावन परसेंट, अंठावन परसेंट मतलब अंठावन ही रहेगा, है ना। हाँ तो बोलेंगे इसमें कितना गैप है, डिफरेंस कितना है आप बताओ। तो इतना कौन नौटंकी करेगा, डायरेक्ट उसी में घटाते तो होता ना। तो बोलेंगे सर इसमें होता पंद्रह और इसी पंद्रह का मान नाइन्टी सिक्स दिया हुआ है जीरो के साथ, ओके। हाँ हमें बोला उस संख्या का बाईस परसेंट बताओ, बाईस बराबर ठप्पा लगा देंगे और क्या।
तो जहां ग्यारह का मल्टीपल होगा वही हमारा आंसर होगा। ग्यारह का क्यों? क्योंकि बाईस में गुना है जो ग्यारह, इसीलिए। तो ग्यारह से कौन कटेगा? ये भी कट रहा है क्या? ग्यारह एक ग्यारह नहीं, ये कटेगा ग्यारह एक ग्यारह ग्यारह नहीं, ये ग्यारह से कटे ग्यारह ग्यारह तीन, ग्यारह दुगने बाईस आठ, ये उम्मीद है, ए नंबर उम्मीद है। अच्छा इसको देखो ग्यारह के ग्यारह दुगने, हाँ ये भी उम्मीद नहीं है, ये भी उम्मीद नहीं है, ये भी नहीं उम्मीद है, तो यही उम्मीद है। आप यहाँ से भी देख सकते हो, काट काट के भी छोटा कर सकते हो तो करिए। पंद्रह का पहाड़ा, पंद्रह छः नब्बे, बचा कितना? साठ, पंद्रह पाँचे पंद्रह चौके होना चाहिए ना, हाँ तो ये बाईस से देखो बाईस चारे अट्ठासी, आठ बचा, और बाईस छः बताइए बाईस छः क्या हो जाएगा? एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस, इसका मतलब हमारे पास आ गया एक सौ चालीस, यही हमारे पास आंसर है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ गए। पहले ही ऑप्शन से हमने छांट दिया था, इसलिए आपको काटने की रिक्वायरमेंट नहीं थी। ये हमारे पास चौवालीस नंबर क्वेश्चन है। ये चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए जरा कैसा लिखा है। एक संख्या के अड़तालीस परसेंट और अड़तीस परसेंट के बीच का अंतर है। बाबू अड़तालीस अड़तीस में डिफरेंस कितना है बाबा? अड़तालीस और अड़तीस दस परसेंट है। ये जो दस परसेंट है उसी दस परसेंट का मान सम्मान आपके जीवन में है थ्री फाइव फोर। और हमें बोला है प्लीज उस संख्या का अंठावन परसेंट बता दीजिए, ठप्पा लगा देंगे। तो देखो ना आठ चार बत्तीस, लास्ट में दो आएगा पॉइंट के साथ, और एक ही जगह पे दिख रहा होगा ये वाला, और कुछ देखना ही नहीं है। कई बार हमें ऑप्शन ऐसा देता है कि आप सिर्फ आंख से देखोगे और टिक मार के निकल जाओगे, वो भी हाथ से नहीं, आंख से ही टिक मारोगे, है ना। हाँ तो ऐसे कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ता हूं, और ये हमारे पास लास्ट क्वेश्चन आज का क्या लिखा हुआ है देखिए, किसी संख्या का पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए संख्या को कितना से गुना करना चाहिए। किसी संख्या का पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए किसी संख्या का, मान लीजिए कोई संख्या x है, उस x का पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए उसी संख्या में कितना गुना करना पड़ेगा। मैंने y गुना कर दिया और क्या, तो ये कट जाना है, तो यही आएगा सात बटा कितना बीस, y का मान सात बटा बीस। किसी संख्या के इतना परसेंट में कितना गुना करेंगे, किसी संख्या के, क्या बोला, किसी संख्या के पैंतीस परसेंट प्राप्त करने के लिए, ये वाला को पाने के लिए उस संख्या में क्या गुना करना पड़ेगा, बस यही बोला था, हमने ऐसा किया, आंसर आ गया पहला नंबर ऑप्शन। करके देखिए, नहीं तो है ना, करके देखोगे तो मैच हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सेम होएगा, सेम।
तो उम्मीद करता हूँ एक्चुअली इसका फ्रैक्शन वैल्यू मांग रहा है और कुछ मांग थोड़े रहा है, बस हमें समझना था वही बात है ना। तो उम्मीद करता हूँ ये जो पंद्रह क्वेश्चन है आप समझ गए, भली बात ही समझ गए। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे। उसके बाद हम लोग चौथा वाला वीडियो, यानी कि ये तीसरा वीडियो था चैप्टर नंबर किसका, परसेंटेज का, और ये सीरीज के जो नंबर है वो दसवां नंबर था, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए। आगे चलेंगे, कमेंट में आप अपना फीडबैक देते रहो ताकि हमें भी थोड़ा सा समझ में आएगा कि आपके मन में क्या चल रहा है। तो सभी को जोहार, एक बार फिर से तैयारी में लग जाइए और इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहिए। सभी को धन्यवाद।